दोस्तों अगर आपके पास में कोई प्राना मोनिटर है जो आज आपके यूज में नहीं आ रहा है तो आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके पास में अगर इस तरीके का या फिर बड़ी साइज वाला जो मोनिटर है वो अगर अब आपके यूज में नहीं आ रहा है तो आप उसको अपनी एक टीवी में